नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, nagpur जिले का उमरेड तहसील, जिसमें सबसे ज़्यादा गौण खनिज पाया जाता है और ये गौण खनिज पाया जाता है, इसीलिए भ्रष्टाचार का एक बड़ा केंद्र बन गया। उमरेड तहसील में गौण खनिज का उत्खनन बड़े पैमाने पे बड़े जोरों से शुरू है। कुछ शिकायतें आई, उन शिकायतों के बाद में हम लोगों तक पहुंचे तो हम पहुंचे चिमना झड़ी गांव में। चिमना झड़ी गांव में पहुंच, पहुंचे, पहुंचने के बाद पता चला कि हरद गांव और पेंड्री एक गढ़ ग्राम पंचायत है, तो पेंड्री से अवैध खनन किया जा रहा है और उस वहां से खनन करने के बाद में जो मुरुम निकल रहे हैं उसको चिमना झड़ी गांव के बीच से होते हुए निकाला जा रहा है और इसकी वजह से गांव की रोड की हालत ख़राब है, लोगों को डस्ट का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन इसके बावजूद प्रशासन मौन है। तहसीलदार की तरफ से कोई खास एक्शन कहीं भी पूरे उमरेड तहसील में हमने देखा है, लोग परेशान हैं, किसान परेशान हैं, आम व्यक्ति परेशान है, गरीब मजदूर परेशान है, लेकिन जो खनन कर रहे हैं उन पर कोई पाबंदी नहीं है।
मुरुमच्या गाडीमुळं जे वाहतूक जे होत असते ती वाहतूक जे अगदी शाळेच्या दहा दहा फूट अंतरावरून होत असते. त्या ठिकाणी शाळेची अं, परिस्थिती अशी झाली आहे की त्या शाळा शाळा आहे, हँडपंप आहे, शाळेतले मुलं त्या ठिकाणी खेळत असतात आणि जर एखादी हादसा कधी केव्हाही होऊ शकते, म्हणून या गाड्याचा जर बंदोबस्त झाला तर या गावाची चांगली सोय होईल. आता जवळजवळ एक दोन महिन्यापासून या गाड्या चालू आहेत आणि आजूबाजूच्या लोकांना घरं जे आहेत त्या घरापासून अगदी पाच दहा फुटावरच त्या गाड्या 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 गाड्यामध्ये धूळ उडते आणि जवळच हनुमानजीचं मंदिर आहे, त्या मंदिरामध्ये दररोज जर पाहिलं तर आपण त्या ठिकाणी धूळ असं काढण्याला एक धूळ दररोज कमीत कमी एक दोन किलो धूळ त्या ठिकाणी निघत असते.
हमने हरद गांव पेंड्री के सचिव से संपर्क करने की कोशिश की, वो संपर्क के बाद पता चला कि ये किसी गौरव चकोले से संबंधित है काम, हो सकते हैं अन्य भी लोग होंगे इसमें। गौरव चकोले के पास में पिछले तीन चार साल में ग्राम पंचायत की तरफ से खन, खनन करने के लिए कोई ठराव नहीं दिया गया। सूत्र बताते हैं कि 2021 में इसे, अ, ठराव मिला था, उस समय की जो बॉडी होगी उसने दे भी दी थी, लेकिन उसी, अ, को आधार बना के पिछले चार साल से लगातार खनन कर रहा है।
ह्या गाड्या सर्व सहा सहाशे फुटाच्या वर ओव्हरलोडेड गाड्या चालतात आणि येथील आमचे शेताकडे जाणारे जे शेतकरी आहेत, बंडी बैल घेऊन जाणारे, त्यांचा कधी बी अपघात होऊ शकते. शाळेतील ज्या ठिकाणी पाचगावला विद्यार्थी जात असतात त्या विद्यार्थ्यांना बी सुद्धा या ठिकाणी अपघात कधी होऊ शकतो.
और इसके बाद भी वहाँ के पटवारी मौन है, पटवारी फोन नहीं उठाते हैं, तहसीलदार कोई एक्शन नहीं लेते हैं। एक बड़ा प्रश्न बनता है कि आखिर इस तरीके से कब तक खनन होते रहेंगे और राजस्व को लूटने वाले लुटेरों के ऊपर कब कार्रवाई होगी। ये सिर्फ एक व्यक्ति की बात नहीं हो रही, आने वाले समय में हम अन्य भी कई बड़े नाम हो सकते हैं, कई अधिकारी के नाम हो सकते हैं, उनके भी खुलासे हो सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दूं कि जब हम तहसील कार्यालय पहुंचे तो वहाँ पे जिन अधिकारियों को जिम्मेदारी से काम करनी चाहिए, उनकी जिम्मेदारी कितनी गैर जिम्मेदाराना तरीके से वो पेश आ रहे थे, उनके पास किन सवालों के जवाब है, किन सवालों के जवाब नहीं है, वो सब कुछ का खुलासा हम अब अगले एपिसोड में करेंगे। और साथ में आपको ये भी बताएंगे कि सिर्फ ये एक व्यक्ति का काम नहीं है, बल्कि उमरेड तहसील में हर दूसरे गांव में गौण खनन का अवैध काम शुरू है और जिससे लोग काफ़ी परेशान हैं। तो सवाल ये उठता है कि उमरेड तहसील के राजस्व विभाग के पास उमरेड का राजस्व कितना सुरक्षित है। आप हमारे साथ बने रहें, नए खुलासे के साथ अगले एपिसोड में फिर हाजिर होंगे। आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। सच दिखाए बिना छुपाए। जय हिंद।